दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि दुनिया में बहुत से पेड़ व पौधे ऐसे हैं जिनका उपयोग पुराने समय से कई औषधिक जड़ी बूटियों के तौर पर बहुत सी शारीरिक बीमारियों को ठीक करने में किया जाता है। तो चलिए बात करते हैं ऐसा ही औषधीय पेड़ की, जिसे सहजन या moringa की, जिसकी पत्तियां और फल स्वास्थ्य संबंधी बीमारियों को ठीक करने में काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। सहजन की पत्तियों का उपयोग भारतीय व्यंजनों, जूस और बहुत सी औषधियों को बनाने के लिए किया जाता है। सहजन की पत्तियों में मौजूद calcium, magnesium, phosphorus, iron, vitamin A, vitamin C आदि पोषण तत्व शरीर को स्वस्थ बनाने में काफ़ी सहायक होते हैं। सहजन की पत्तियों का सेवन अलग अलग तरीकों से किया जाता है, जिससे शरीर को होने वाले बहुत से लाभ होते हैं। तो चलिए जानते हैं कि सहजन की पत्तियों से हमारे स्वास्थ्य को होने वाले क्या-क्या फायदे हैं। नंबर वन, देश में हर वर्ष बहुत से लोग डायबिटीज़ या मधुमेह की बीमारी से जूझ रहे हैं। डायबिटीज़ मरीज जिनके शरीर में इंसुलिन की कमी होने से शुगर लेवल अधिक बढ़ जाता है, ऐसे सभी मधुमेह रोगी यदि सहजन की पत्तियों का पाउडर बनाकर या डॉक्टर की सलाह से इसके टेबलेट का सेवन करें तो इन पत्तियों में मौजूद एंटी डायबिटिक और एंटीऑक्सीडेंट्स गुण जैसे पिगमेंट शरीर में ब्लड शुगर लेवल को सामान्य करने में काफ़ी लाभदायक होता है। नंबर टू, एनीमिया, जिसे लाल रक्त कोशिकाओं की कमी कहा जाता है, यह बीमारी अक्सर लोगों के शरीर में बेहतर खान पान न होने के चलते खून की कमी के वजह से होता है। इसके लिए एनीमिया रोगी यदि सहजन की पत्तियों का सेवन करते हैं तो इसमें मौजूद आयरन और इसके एथनोलिक एक्सट्रैक्ट से शरीर में खून की कमी को पूरा किया जा सकता है। नंबर थ्री, बूढ़े व वृद्ध लोगों के बढ़ती उम्र में हड्डियों में कैल्शियम की कमी से दर्द होना आम बात है। ऐसे में बुजुर्गों व बढ़ते बच्चों की हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए सहजन की पत्तियों का सेवन बेहद ही फायदेमंद होता है। इसकी पत्तियों में मौजूद कैल्शियम, मैग्नीशियम और फास्फोरस जैसे पोषक तत्व हड्डियों में ऑस्टियोपोरोसिस यानी हड्डियों का कमज़ोर होना जैसी बीमारी को दूर करने के लिए एंटी ऑस्टियोपोरोटिक गुण की तरह काम करते हैं, जिससे हड्डियों को मजबूती मिलती है। नंबर फोर, कई बार शरीर में इम्यूनिटी कमज़ोर होने से सर्दी जुकाम जैसी बहुत सी बीमारी आसानी से हो जाती है। ऐसे में शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए सहजन की पत्तियों का सेवन बेहद ही लाभदायक होता है। नंबर फाइव, सहजन की पत्तियों के सेवन से लिवर में होने वाली बहुत सी स्वास्थ्य बीमारी जैसे टीबी यानी ट्यूबरक्लोसिस जैसी बीमारी, जिनसे लिवर खराब होना शुरू हो जाता है और उसमें सूजन आने लगती।
यह पत्तियां लिवर सेल्स की मरम्मत करने में तेजी लाती हैं और लिवर को ऑक्सीडेटिव क्षति से बचाने में काफ़ी मददगार होती है। नंबर सिक्स, सहजन के पत्तों का रस बच्चों के पेट के कीड़े निकालने में भी मदद करता है और उल्टी दस्त भी रोकता है। यह ब्लड प्रेशर और मोटापा कम करने में भी कारगर होता है। इसके नियमित सेवन से हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल कर सकते हैं। नंबर सेवन, इसकी छाल के काढ़े से कुल्ला करने पर दांतों के दर्द और मसूड़ों के दर्द में आराम मिलता है और दांतों के कीड़े नष्ट होते हैं। नंबर एट, सहजन का फूल पेट के रोगों और कब्ज को ठीक करने में काफ़ी सहायक होता है। इसकी पत्ती नेत्र रोग, मोच, साइटिका और गठिया आदि में उपयोगी होती है। इसकी छाल का सेवन भी साइटिका, गठिया और लीवर रोग को ठीक करने में लाभकारी होता है। यदि आपको कब्ज रोग की समस्या है तो इसकी छाल को पीसकर इसमें शहद मिलाकर पीने से कब्ज रोग खत्म हो जाता है। यह मोटापा को कम करने में भी सहायक होता है। और लास्ट है नंबर नाइन, सहजन के पत्तों की सब्जी खाने से भी कब्ज रोग दूर होता है और इससे मिर्गी के दौरों में भी लाभ होता है। इसकी पत्ती को पीसकर लगाने से घाव और सूजन ठीक हो जाते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो से आपको अच्छी जानकारी मिली होगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अन्य लोगों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.